और यह दो आप टिक्सिर इमें सिंप निक्स्स इंप्रोंने टOPिक पर मुग करने हैं एक की सबसे ते क्या मैं भ meshया था रिफ्लेक्षे लेफ्लेक्षण रिफ्लेक्ष्टव और आपलोगो मुग करें इसी पर्द पर लेफ्लेक्षण में आपको पता हैं deposits în air I is equal to R, Refraction में basically Snare Slough होता है तो Dispersand भी Refraction का एक Special Case है यह कोई Medium है और यह कोई Wave Travel कर रही है तो Refractive Index होता है तो Medium का है वो क्या होता है वो wavelength पर Depend करता है इस Relation के According Mu is equal to A plus B by Lambda square Lambda इस इतना कम होगा Mu की Value उतनी ज्यादा होगी इसमारा विब्ग्योर होता है तो विब्ग्योर में क्या होता है Lambda V is less than Lambda R violet की wavelength सबसे कम होती है और red की सबसे ज्यादा होती है So Kauchy's equation बोलता है अब आप देखें यहां पर Lambda V सबसे कम होगा तो Inversary proportional to Lambda square आ रहा है Inversary तो नहीं आ रहा है A plus B by Lambda square आ रहा है Lambda की Value जतनी कम होगी Reflective Index उतना ही ज्यादा होगा तो Mu V is less than Mu R अगर मैं इसको Reflective Index के order में लिखूं तो Mu V का सबसे ज्यादा होगा और Mu R का सबसे कम होगा ठीक है तो Violet करका Reflective Index सबसे ज्यादा होता है और Red का सबसे कम होता है अब लोग सबसे करें कि अगर मैं कहीं पर वाइलेट और Red को साथ लेके आ रहा हूँ ठीक है कोई Medium है यह Rarer है और यह Denser यह रह आ रही है इसमें वाइलेट भी है सारे ने लेता है विप ग्योर है ठीक है साई लाइट आ रहे है डाइट रहे हुआ यहां प्याने के बात क्या होगा रिफ्लेक्शन होगा डे टूवर्ड्स नॉमर्मल बेंड करेगी और यहां पे किसक्ति के लिए होगी वह हो भी वाइलट के लिए वाइलट कर रश रहेंगे नैटे सबसे ज्यादा है और डेट का reflectiveness का सबसे कम है यह कम बेंट करेगी towards normal यह आप इसको से भी कर सकते हैं स्नेर्स लौ से भी देख सकते हो मुँवन साइनाइस मुँटू साइनार ठीक है तो सारे colors के लिए मेडियम का reflectiveness अलग अलग होने से सारे colors से अलग अलग हुए इसको dispersion भूलता है प्रिजम आपको पता होगा कि अगर प्रिजम में आप जाम्रा 10 में पढ़ा हुआ है प्रिजम के बारे में कि आप white light को लाता है अब यहां पर bend होगी light रेर से dancer में और यही से रही अलग हो जाएगी violet सबस्यादा बेंड करेगी और red की bending सबसे कम होगी फिर यहांने के बात अब यह देंसर से रहर में जा रही तो इसको medium से अवे अटना है कौन ज्यादा आटेगा इसका refractive index ज्यादा होगा उसकी bending ज्यादा होगी white ज्यादा बेंड करेगा ऐसे और red यहां पर relatively कम बेंड करेगा और यह इस order में प्रेक हो जाते है सबसे नीचे कौन सायगा सबसे जब violet आएगा सबसे उपर कौन सायगा सबसे उपर red आएगा ओर पीछ में यह आई भी विप्ग्योर के कॉर्डिंग होगा violet सबसे नीचे आएगा ठीक है अभी पूस्त रहता आपसे board में कि प्रेज में अबें फ्रेक्शन होता है सबसे लीचे कौन से color आता सबसे उपर कौन से color आता है सबसे जब violet हो गया सबसे उपर red आप प्रिज में अब सारी बाते होती न वह उती है अगल ऑफफ डिवेशन के turn में सबसे ने अब सबना पढ़ेगा अगल ऑफ डिवेशन क्या होता है angle of deviation मैंने आपको reflection में बताया था incident ray होती है और जो final आपकी emergent ray होती है उसके जो बीच का angle होता है उसकों क्या बोलता है angle of deviation देखे deviation angle incident ray एक bending एंदन आवे फो नर्मल यहापकी incident ray इसको आगे बढ़ाएंगया यह final emergent ray इसको आप यहाँ पिलाएंगे यह जाने वाला रास्ता था है ना जो अगर प्रिस्म नहीं हो था पर इसका यह पाथ होता प्रिस्म की वज़े से यह पाथ हो गया तो इस एंगल ओफ डेवेशन प्रिस्म नहीं होता है अगर कॉन्वेशन की बात करें तो मैं आपको बता चूँँ पहले भी प्रिस्म की लेंस्मेकर परिस्म नहीं होता है तो आपको पताच लेगए वायलेट करेंफ ज्यादा होगा और वह पहलेए फोकस हो जाएगा और रेट थोड़ा सा बाद में फोकस होगा इस इस एफ र तो आपको पता हूना अचीए एफ र इस ग्रेटर दैन एफ वी कॉंक्यों में भी होगा एगर एक कॉंक्यों लेंस आपका पैडल रे आ रही है कॉंस अधर बेंड करेगा तोवर्ट्स नॉमल वायलेट अभी यह टेगा कॉंण वायलेट का ज्यादा होगा तो यह वायलेट आगा है यह पर इस एफ वी उसका रेलेटिवली कम होगा रेट का तो इस इस एफ आर तो यहां दी कैसे था आप कि एफ र की वैल्यू एफ वी से कहा है ज्यादा है वेर मैं एक्ट्वीट की बात करूं तो इस एफ वी और कॉंवेक्स में भी एफ एफ वी इसको में प्रूमरे सप्रूफ कर सकते हैं न वन बाइएफ इस एंड माइनस वन एप र वन माइनस वन बाइए टू एन सबसेता किसका होता है वायलेट कलर के लिए रिफ्रेक्टिव इंडेक्स मीडियम का सबसे ज्यादा होता है रेट के लिए सबसे कम होता है यहां से आप उताचला है F इंवर्स की पॉर्षिनल की वन बाई N-1 N जितना ज्यादा होगा N के वेलब जितनी ज्यादा होगी फ उतना ही कम आएगा तो N-V greater than N-R इसलिए F-V less than F-R इसका N ज्यादा होता वायलेट का तो इसकी फोकल लंद कम आएगी इसकी ज्यादा होगी रेट की त्री सारी बेसिक बात होगी है ना काफी आईडिया था आपको टेंद में आपने पढ़ा हुआ भी है नेट्स आता है प्रिजन फोर्मूला यह बोर ने तो डराइब करने को आता है और JMS पर बहुत सारे कोर्शिन बनता है कि dispersion की help से किसी medium का refractive index में काल सकते हुआionedगे औरptions में इस आर्फारे को काल हमाओ हो थे या में पयालिक मणने थे अगर आप कैमेरे में कर leans design कर रहे हो तो वहांपे dispersion की important role होता है और मीनमाइस करना पड़ता है उसलिए यागतर हम डिफ्रेंट डिफ्रेंट मेटेरेंट की कॉपीनेशन बनाता है और उनको मिक्स करके फिट लन्स का मटेल बनाता है जब ग्लास लगाते हो आप याज एक याज का समें इसपर्जान होता ना तर जिस कैमरे की कॉल्टी पूर होती है उसमें आपको अब यह टापिक जही के लिए इंपोर्टन नहीं और बोर के लिए बहुत इंपोर्टन थै प्रिस्म होगए दिस प्रिस्म अगल यह टॉप का एंगल यह तो सक प्रिस्म अंगल प्रिज्म फॉर्मूला प्रिज्म फॉर्मूला इस देरिवेशन के बिन आपके डिमेकल सौल नहीं होगे पता है प्रिज्म के जो जितने भी कॉश्चन्स है वो डैकली फॉर्मूलेस कभी सौल नहीं होता है जब तक आपको एक एक स्टेप डेरिवेशन का नहीं पता है, खासकर यह के क्योश्य जो होता है, तो डेरिवेशन आपके लिए पॉर्टेंट है, इंसिडेंट रे, और यह क्या होई, यह नॉर्मल हो गया, इंसिडेंट आपकर मैं अलिकने होँ आपके कोपी बाENE, टीकले है, आय js estado को पॉर्टेंट अंगल, और ल Am nach पहुंचने के बाहर और भी निकलेगी, इस एंगल को एट लिखता है, इमर्जन तेंगल ठीक है and this is R' तो यह surface का incident angle हो गया R' and what is E? E is emergent angle तो size simple note के लिए incident angle, refraction angle at first surface यह second surface का incident angle हो गया E, इसको E से टी note करते है this is emergent angle final ठीक है तो सबसे पहले हमें सारे angles में relation देखनी है इसको पीछे लाता है इसको पीछे लाता है this is delta ठीक है अब इसमें relation निकालना भी आपको बहुत दंग से आना चाहिए J के question solve नहीं होगे देखो बोर्ड का question तो होदा है tactic formula based लेकिन J में तो questions आता है उसके लिए आपको angle में relation निकालना आना चाहिए देखे वे इसको लिखता है इसको पीशे करते है ये angle कितना होगा देखे ये normal है this angle is 90 ये angle r है ये angle कितना होदेगा this is normal this is r r' sorry this angle is r' ये angle में कितना होगा this angle is r' तो ये कितना होगा ये angle 90 होगा आपका ये आर होगा तो ये कितना होगा this is 90-r and this angle this is 90-r' ठीक है इस पाहिए पी लिखता हूँ इसको में लिखता हूँ इसको में लिखता हूँ a, p, p' 90-r, 90-r' and plus a 90-r plus 90-r' plus a is 180 तो यहाँ जब मुत अचलेगा r plus r' is a ठीक है ये आपको नुमेर्कल्स में backly use कर सकते हो r plus r' is a e r' और e r' ठीक है 180-180 कैसे लाइगा आपका अब अपनों काते हैं इस पे delta कैसे निकालेगे ये अंगल आई है इसको पीछे एक्स्टेंड करता है तो ये पूरा अंगल कितना होगा ये अंगल भी आई होगा ये आपका r' है ठीक है पूरा अंगल यहां से यहां तक तो i है this angle is i vertically opposite होगा रहे i और ये and this is r ये वारा आपका एगा ये आपका i-r जो मैं लिखता हूँ इस एंगल इस आई बाइने सार ठीक है यहां पर देखे यह एंगल इतना पर इस दार डैश ठीक है इसको पीछे राता हूं यहां पर यह एक पूरा अंगल भी कितना हो जाएगा अब मैं यह एक ट्रेंगल ले रहा हूं वाल ले रहा हूं मैं इसको यहां भी लिग देता हूँ, this is e-r' अब इस टैंगल को देखिया और यहां पर एक्स्टेरियल एंगल प्रॉपर्टी लगाता है देखे क्या हो रहा है इसमें, इस टैंगल में i-r and this is e-r' और यहां रखिया है, this is deviation angle मैं इस टैंगल को मैंने बहार निकाल दिया है और यहां से आप एक्स्टेरियल अगर प्रॉपर्टी लगाएंगे तो आपको पता चलेगा i-r-r' is delta i-r-r' is a-a is delta अगर आपको यह सब नहीं निकलना है at least यहां तिक तो आपको learn करना पड़ेगा कि r-r' is a और यह रोल से लेक सेप्टेबल है, ठीक है? कुछ भी कर लो आप यहां पर angle कम कर लो पड़ा कर लो यह हर केस में चलेगा, ठीक है? कि r-r' is a and i- is delta ठीक है? तो यह तो formula होगा आपके इनको बड़ा प्रैक्टिस के लिए टैंगल अंगल बना के अब नेक्स होता है इसमें minimum deviation ठीक है? यह प्रैक्टिकल भी आपके है, बोर्ड में इसको एक्शली यूज़ करते है ला, यह जो प्रिस्म मेथड है, इसको में लोग reflectiveness निकालने के लिए यूज़ करते हैं तो इस पूरी derivation को बहुत ध्यान समझेगा, जह एक क्यों के important है यह, साथ में आपका board में भी derive करने को आती है, प्लस practical भी आपकी lab में है, ठीक है? उसमें pins लगाते थे, शायद आपने experiment किया हो, एक प्रिस्व रखते थे उसमें pins लगाते थे तो, और pins का फिर उसमें image देखते थे, उसमें explain को perform करते थे, देखिया आप next समझते है, what is minimum deviation minimum याद देवे देरा बुझे देना यार वह tissue paper है कोई सका महून इडा़ को प्रिसे है minimum यू लगा येखिया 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 येख ऑनास येखिया I R R' Imergent Angle E and this is Imergent Angle E R' and I plus E-A is Delta I go not to 0 increase I maximum value from 0 to 90 ठीक है तो अगर आप इसको डेल्टा को एंगल ओफ डेवेशन को प्लॉट करते हैं विद आई तो ऐसे होता है इससे ग्राफ ऐसे बनता है ठीक है अभी पितल चेल लाएगा है ग्राफ क्यों हो आ रहा है ऐसे ठीक है यह मैं भी आपको आगे बताऊंगा बट मैंने इसको यह इससे आपर यूज कर लिगा है ठीक है तो डेवेशन क्या होता है इस आप डेवेशन को बढ़ाते हो ना दीखेद पहले क्या हो रहा है डिक्रीज हो रहा है टन्यविश्च अश्वं होना शुरू होता है यह ऐसे क्राफ बनता है डेवेशन व्रसिस आ या और एक कि मिनम्म डेवेशन की कंडिशन बताइए थीक है जहीं में यूज होगा और बोर्ट में लिखने को आजाती है मिनम्म डेवेशन होता है तो पहली कंडिशन है कि एंगल R is R' फस्ट कंडिशन और सेंड अंड मोस्ट इंपोर्टन Ray inside prism this ray this ray is a parallel to base जुँ सिकंड कंडिशन है रे इंसाइट प्रैज्म is this ray is parallel to base ठीक है जब बिनम्म डेवेशन होगा इस रे को parallel होगा और figure भी को symmetrical बनेगी ठीक है And figure is symmetrical. मत ब रे is symmetrical. Symmetrical about what? Symmetrical about vertical line. मत एधर का diagram. यह सारे angles के और यह सारे angles के होंगे, same आएंगे. R is r- And train side prism is parallel to base, यह इसके parallel होगी, और I is equal to E. ठीक है रे is symmetrical मुदब रे diagram is symmetrical and i is equal to e incident angle और emergent angle तो उन्हों आपके क्या होगे same होगे ये condition होती बारी minimum deviation के time पर अब देगे बई r plus r' की value a थी तो यहां से 2r is equal to a आएगा and r is a by 2 i plus e minus a is delta i is equal to e 2y minus a is delta इसको delta है दिखेंगे minimum deviation यहां से i आएगा a plus delta by 2 ठीक है पर वह deviation चले है अर्पर प्रिस्ट फॉर्मले तक हम पहुंचे नहीं है essence टो अप्लाई करते है कहीं बेप्लाई करो यहां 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 अप्लाई करते है तो 1 into sin i is this is n into sin r जहां से n कितना आएगा sin i by sin r ठीक है i और r की values पुट करते है जो i और r की values पुट करोगे तो आपको पता चलेगा जो n की value आएगी n is equal to sin a plus delta m by 2 upon sin e by 2 ठीक है this is प्रिस्ट फॉर्मूला हम क्या find का सकते है यहां से अगर प्रिस्ट अंगल पता हो minimum deviation पता हो आपको तो आप n की value भी का सकते हो refractive index of प्रिस्ट यहां जाएगा ठीक है अगर प्रिस्ट थिन होता है इफ प्रिस्ट थिन बहुत पतला है and this angle is less than 5 degree प्रिस्ट अंगल is less than 5 degree तो क्या होगा है यहां पे sin है बहुट जाएगा sin theta is theta तो n कितना राएगा upon a by 2 और यहां से बहुता चलेगा tail ties n-1 into a ठीक है this is deviation angle for thin prism अब देखें से को तो और important बाता है सबसे पहला होता है grazing incidence grazing means when ray is parallel to surface यह ऐसे एगर grazing incidence तो grazing incidence ठीक है सबस्दब होता है कि आपका अंगल आई होगा भी उसके parallel आई गिरे तो i is 90 ठीक है और i 90 होगा तो आपका आपका यह एगल critical angle के बनावर जाएगा this angle r is equal to c ठीक है तो निमेरिकास में कभी कभी वर्ल लिखा होता है तो कुछ भी पुसे तार से fine deviation angle, fine emergent angle for grazing incidence grazing incidence means angle of incidence is 90 and raised parallel to the surface ठीक है then एक point लिखा होता है कुछ समद में आगा grazing emergence what is grazing emergence emergent ray यह जो ray निकल रही है this ray is parallel to surface e is 90 ठीक है और e 90 कभ होगा when r' is equal to c अगर यह एंगल आपका c के ब्रापर होगा है r' is c e there is 90 अगर मैं आपसे emergence angle पुछू find emergence angle find emergence angle your find minimum deviation find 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 deviation ठीक है i is given i is given deviation find करना है this is i ठीक है and this angle this angle is r ठीक है यहां प्रेंस लो अप्लाई करता है 1 into sin i is sin r और यहां से पताच लिगा n into sin r sin r की value कितनी आगी this is sin i by n ठीक है r plus r' this is r' ठीक है r plus r' की value कितनी थी r plus r' is a है ना so what is r' r' is r minus a sorry a minus r r' is a minus r मतलब r' की value हो गई a minus sin inverse sin i by n ठीक है मैंने यहां से r की value पूट करती r is sin inverse sin i by n this is r' ठीक है ठीक है फिर यहां प्रेंस पाप्लाई करते है at this surface to n into sin r' is equal to this angle is angle of emergence 1 into sin e and this raise in air ठीक है तो what is sin e sin e is n into sin r' and this is sin a minus sin inverse sin i by n ठीक है यहां से e कितना देगा यहां से e की value आएगी sin inverse n and sin a minus sin inverse sin i by n ठीक है खदर्राकसा expression आगया आपको याद नहीं करना है आपको याद नहीं करना है आपको मिलेगा फिर आप पूछो कि मुच्छो कैसे आ गया कुछ खास नहीं है मैं कुछ कर नहीं नहीं इसने इसना आपलाई किया है basic property उसकी है इसने इसना मैं नहीं आपप अपलाई किया है वो expression लंबा से बनेगा ठीक है This is e What is deviation angle i plus e minus a अपको deviation angle आएगा This is i plus i and this is minus a and plus e e is sin inverse and sin and a- sin inverse sin i yn ठीक है तो ऐसे एक बार जाए में कोश्चन आगया था लंबा सा लिख दिया था कि what is angle of deviation ठीक है ठीक है यह आपके आगे angle of deviation की value तो यहाँ पे कौन कौन variable है तो सिर्फ एक variable होचा न आपका only i is variable तो हमने angle of deviation को निकाल दे है किसके term में अगर मैं इस खतरनाक से expression का graph बनाऊँ जो कि आपको सोचना मतब बनाना नहीं है तो आपको देखना है कि बनेगा क्या ठीक है इतना inverse function ही बनाने आपको तो आपको पता चलेगा कि graph जो है जो expression लिखाते मैं उस expression का graph पता रहूं आपको यहाँ पर यह minimum होगा ठीक है अब दिखें दो angle of incidence के लिए मतब डेवेशन अंगल सेम अगर यह वारा डेवेशन अंगल है इस सेम फॉर टू एंगल यह आई बन ले लेते हैं और यह यह लोग आई टू लेते हैं आई वन एड आई टू और बैसल की होगा क्या पता है होगा यह कि अगर आप इस line को draw करते हो तो यह अंगल आपका आई आएगा तो यह दहां पर यह अंगल यह हो जाएगा अब एक बाप तो अगर मैं फिगर को उल्टा कर दूं देखो अगर मैं इस रे को यहां से नाला के अगर मैं इधर से इसको इंसिडेंट करा हूं तो क्या होगा तब ही टाइग्राम वही बनेगा और जो आइंगल आएगा वही सेम होगा कि अगर आप इस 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 इंसिदेंस एंगल डिस इंसिदेंस इंगल फिशेंज ऐगर यह देखा कर दोगा तब ही क्या होगा एंगल अगल अगल के लिए अगल of division is same तो अगर आप एक लाइन को ड् तो यहां पर cut करेगी, वो क्या बदाएगी पता है, this is angle of incidence i, और यह जहां दूसरे पर cut करेगी, this is angle of emergence e, इस पर आपको question मिलेंगे, कि आपको graph बना होगा, एक पहला line बनी होगी, तो अब समझ जाना है, this is i and this is e, और यहां पर आपका ही minimum market deviation, next यहां पास, prism combination, अब prism combination जभी बात होगी, तो वहां पर thin prism होगा, अब इससे पहले कि आपको और सोननी पड़ीगी, prism combination से पहले, division तो हमने देख लिया, n-1 in 2A, next है, disperse an angle, अगर यह prism होगा, thin prism की बात हो रही है, जब यह prism combination का question होगा, चाहे हो board में बाद J में हो, ठीक है, तो यह angle बहुत कमी होता है, क्यूकि उसमें बहुत कम्प्लेक्स होगाती है, by default, इसको नोट करें, जब भी prism का combination होगा, तो हमेशा thin prism की बारे में बात करेंगा हो, यह रही ऐसे आएगी, ऐसे निकल जाएगी, जिस इस वाइलेक्ट, ठीक है, और यह से क्या हैगा, जिस तक याएगा, जिस अंगल अपडेशन, ठीक हे, रेट वाली एसे निकलेगी, थोड़ा से उपर से निकलेगी, और यह क्या होगा, यह अपका हगा, आपका और गटा हागा, यह ऐसे क्या होगा, इसको बहुत है dispersant angle, वाधा होका यह सबस्तने इसको देहाँ, इसको बना क्या है, देखे यहाप कीसे देंस रहा रही थी ठीक है और यहाप ही क्या हुआ यह को बाइ अगने यह आपकी इस ए लेड ठीक है ऐसे इस डेल्टा अर ठीक है इन आपकी और इस वायले यापकी रिजिस वायट और यह थीटा होगा तो यह भी कितना होगा अब आप यहां देखे आपको पता चिलेगा अब यह प्लस थीटा इस डेल्टा वी और यहां से थीटा की वैलू कितनी आगी डेल्टा वी-अधार थीक है यह कितना है मारा यह थिर प्रिस्म का फॉर्मला भी हमने आप्लाई किया था न है अब हमने डराई किया था था न nv-1 in 2a minus this is nr-1 in 2a nv-nr in 2a यह आगेवा दिस्पर्जन एंगल ठीके वाइले और रेट के बीच का जो एमर्जनस एंगल है that is called दिस्पर्जन एंगल nv-nr in 2a अब दिस्पर्जन एंगल होता है और दिस्पर्जन एंगल कन बीधिफरेंट मतलब तो उनके लिए इस्पर्जन एंगल सेम हो सकता है मतलब एक किसी प्रिजम के लिए nv-nr in 2a और बूसरे प्रिजम के लिए एक लिकान दिसपर्सन से डेटरटी एक ऐसी प्रोपर्टी होती है जो इस ब्रोपर्टी होती है रिपेंड का अंगल होगा डेवेशन आगल यार आप क्या कर सकते हुँ बता है अप न को चेंज कर तो एक को चेंज कर तो और यह रीजय होता है कि इसका डिस्परजिन अंगल होगा तो कि एटो में डियरन फड़ा पंगा रहता है ठीक है ऐसे दो बाते होती है लोला दू इस फें सब्वक्क वीब्लियोश में चैLE करेंगे जो mean deviation होगा ठीक है वो आप यह लोग करें लेंगे and y-1 नुट करें कभी कविश्चन में क्या होगा ना आपको वाइले डिया होगा तो अगर आपको वाइले डिया हुआ रेट का दिया हुआ है ठीक है एक केस तो यह हो सकता है ठीक है कि mean deviation में किसके लिए लेना है mean deviation में लेना है किसके लिए yellow color के लिए ठीक है और वड़ना दूसरा क्या होता है कि हम mean deviation को nm-1 to a भी लिसकते है यहाप जो nm की value होगी this is nv plus nr by 2 वाइल और रेट का mean निकाल दू उसको क्या लिखेंगे nm और इसको use कर लेंगे ठीक है यह basic कहानी है जो मैं प्रिम्स की problems को solve करने में help करेगी ठीक है अब next lecture में लोग देखेंगे कि प्रिम्स में किस-किस तरह की different problems बनती है और combination बचा हुए हमारा ठीक है